Please subscribe our channel, like, comment and hit the bell icon.
Hello everyone, myself Deepak Yadav और स्वागत करता हूं आप सबको आपके ही यूट्यूब चैनल Shikshan Academy पर। आज इस वीडियो में हम STD6 का मैथमेटिक्स में चैप्टर नंबर 14 का Practical Geometry में एक्सरसाइज 14.5 का क्वेश्चन नंबर 5 से स्टार्ट करने जा रहे हैं। इसके पहले वाले वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर 1 टू 4 तक सोल्व कर लिया था। इस वीडियो में हम क्वेश्चन नंबर 5, 6 एंड 7 सोल्व करेंगे। तो देखते हैं यहाँ पे इसमें आपको क्या गिवन है और हमें किस तरह से इसको सॉल्व करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको जो ये आपको गिवन है क्वेश्चन नंबर 5, इसको हम पहले समझते हैं, समझने के बाद फिर इसको हम यहाँ पे सॉल्व करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर 5 में आपको गिवन है with P Q of length 6.1 centimetre as a diameter. आपको क्या करना है, पी क्यू का जो लेंथ है 6.1 है, बट ये जो पी क्यू है ये एज अ डायमीटर है, ड्रॉ करना है आपको सर्कल। ठीक है, तो आपको डायमीटर दे दिया गया है सर्कल का। तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए सर्कल का डायमीटर क्या होता है। तो अगर आप यहाँ पे कोई भी एक सर्कल बनाते हो, सपोज आपके पास एक सर्कल है, तो उसमें डायमीटर किस तरह से होता है इसको पहले आप यहाँ पे समझ लीजिए। तो सपोज ये मेरा एक क्या है, सर्कल है। ठीक है, ये मेरा सर्कल हो गया। अब इस सर्कल के आप मान लो बाउंड्री से लेकर दो बाउंड्री को मैच करते हो, बट कहाँ से जाना चाहिए वो, यहाँ से आपका सेंटर पॉइंट से जाना चाहिए। इस तरह से मैच किए और देखो ये सेंटर से लाइन जानी चाहिए, तो इसको हम बोलते हैं डायमीटर। ये हमारा हो गया डायमीटर। इधर से ड्रॉ कर सकते हो, इधर से ड्रॉ कर सकते हो, इधर से, जहाँ से आप चाहो वहाँ से, बट कंडीशन होनी चाहिए कि ये सेंटर से जाना चाहिए, सेंटर से। ओके, अब आपको बोला गया डायमीटर आपको गिवन है, मतलब ये जो आपको यहाँ से यहाँ तक ये आपको गिवन है, that means अगर मैं इसको पी क्यू बोल दी, बोल दूँ तो ये आपको 6.1 गिवन है। इसी से आपको डायमीटर ड्रॉ करना है। तो देखो डायमीटर ड्रॉ आपको जब गिवन हो तो अगर उसका आपको यहाँ पे क्या हो मालूम होना चाहिए, मिड पॉइंट मालूम हो जाए, तो आप क्या करोगे, उसको इस तरह से मिड पॉइंट पे रख के एक सर्कल ड्रॉ कर दोगे। यहाँ पे आपको मिड पॉइंट नहीं गिवन है, सिर्फ इसका डायमीटर का लेंथ दे दिया है 6.1। क्लियर। अब हमें यहाँ पे कंस्ट्रक्ट करना है, अदरवाइज हम इसका हाफ करके भी डायरेक्ट यहाँ पे मेजर ले सकते हैं, बट हमें यहाँ पे विद the use of किसके साथ हमें करना है, यहाँ पे कंपास एंड रूलर के हेल्प से। तो हम इसको क्या करेंगे, सबसे पहले इसका मिड पॉइंट फाइंड करेंगे। मिड पॉइंट जो होगा वही हमारा क्या हो जाएगा, इस सर्कल का सेंटर पॉइंट। अब मिड पॉइंट फाइंड करने के लिए आपको पता है हम क्वेश्चन नंबर 1 से 4 तक वही फाइंड करते हुए आए। तो ये जो भी लाइन सेगमेंट हो उसको आप क्या करो, टू इक्वल पार्ट में यहाँ पे डिवाइड कर दो। That means परपेक्ट, परपे, यहाँ पे आपको परपेंडिकुलर बाइसेक्टर करके डिवाइड कर दो, तो आपको ये जो पॉइंट मिलता है यही होता है मिड पॉइंट, जो कि हमने क्वेश्चन नंबर 4 में अच्छे से सीखा था। अगर आपने नहीं देखा है वीडियो तो उसको जाके देखिए, फिर आपको समझ में आ जाएगा। ओके, तो इस तरह से करना है। That means हमें क्या करना है, पी क्यू को ड्रॉ करना है, उसके बाद इसको बाइसेक्ट करना है, then यहाँ से हम मेजर लेके एक आर्क इस तरह से लगा देंगे पूरा, तो ये हमारा सर्कल ड्रॉ हो जाएगा।
तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपका जो बोला गया है यहाँ पे एक आपको 6.1 सेंटीमीटर का डायमीटर बनाना है। तो यहाँ मैं स्केल रखूँगा इस तरह से और 6.1 सेंटीमीटर का डायमीटर यहाँ पे ड्रॉ कर दूंगा। ठीक है, तो आपको भी इस तरह से करते जाना है। यहाँ पे रख दिया। अब 6.1 0 से स्टार्ट करना है, तो 0 से स्टार्ट करके यहाँ पे सपोज ये 0 है, तो यहाँ से आके आपको 6.1 तक जाना है। ये रहा 6.1, ठीक है, तो यहाँ से लेकर यहाँ तक ये हमारा 6.1 का पॉइंट है इधर तक। ओके, ये हमारा हो गया 6.1 सेंटीमीटर, जिसका नाम है पी क्यू। तो यहाँ पे लिख देता हूँ 6.1 सेंटीमीटर। नाउ अब इसका हमें परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ करना है। You know that perpendicular bisector जब भी हमें ड्रॉ करना होता है तो हम क्या करते हैं, जो भी लाइन सेगमेंट आपको गिवन है उसको आपको क्या करना है, उससे हाफ से, यहाँ पे देखो हाफ यहाँ पे होगा, इस हाफ से ज़्यादा का डिस्टेंस लेके ऊपर नीचे हम क्या करेंगे, आर्क कट कर देंगे और उस आर्क को मैच कर, मान लो लाइन सेगमेंट को मैच कर देंगे और हमारा बन जाएगा परपेंडिकुलर बाइसेक्टर। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे, यहाँ पे देखो हाफ से ज़्यादा का आपको मेजरमेंट ले लेना है, पी पे आपको राउंडर रखना है इस तरह से। अब सपोज यहाँ तक हार आपका क्या है, हाफ है, तो ये हाफ से ज़्यादा का आपको राउंडर ओपन कर लेना है। तो यहाँ पे मैंने पी पे रखा और हाफ से ज़्यादा का देख सकते हो ये राउंडर मैंने ओपन कर लिया है। अब आपको एक अप साइड आपको आर्क लगा देना है, एक डाउन साइड पी पे रख के पहले। तो मैं यहाँ पे पी पे रख के पहले अप साइड एक आर्क लगा दिया, देन मैंने क्या किया यहाँ पे डाउन साइड एक आर्क लगा दिया इस तरह से। सेम आपको क्या करना है, आप क्यू पे रखना, क्यू पे रखना है सेम रेडियस और ऊपर आर्क लगा देना है। देन इसी तरह आप क्या करोगे, डाउन साइड भी आर्क को इस तरह से कट कर दोगे। अब ये दोनों पॉइंट जहाँ पे कट कर रहे हैं, सपोज दोनों आर्क जहाँ पे कट कर रहे हैं उसको कोई भी आप नेमिंग कर दो, कोई भी पॉइंट यहाँ पे दे दो। सपोज इन्होंने क्या किया, यहाँ पे कट किया, तो इसको मैं सपोज दे देता हूँ ए एंड बी दे देता हूँ। ठीक है, ये मेरा ए हो गया, इसको मैं यहाँ पे बी बोल सकता हूँ इस तरह से, पी क्यू को जहाँ पे ए कट किया, एंड देन इसको मैं यहाँ पे ज्वाइन कर देता हूँ। ये रहा, यहाँ से मैंने इसको ज्वाइन कर दिया, ये हो गया, ये हो गए हमारे इस तरह से, ये आपको मिड पॉइंट हो गया था। हमारे ने हमने क्या किया, ये यहाँ पे परपेंडिकुलर क्यों बनाया, क्योंकि हमें ये मिड पॉइंट चाहिए। तो ये हमारा मिड पॉइंट हो गया। अब इसको नेमिंग कर सकते हो, सपोज मैंने इसको ओ नेम दे दिया तो ये मिड पॉइंट हो गया। अब इस मिड पॉइंट से आपको क्या करना है, पी जितना आपको यहाँ पे राउंडर को ओपन कर लेना है, दैट मीन्स रेडियस ले लेना है और एक सर्कल ड्रॉ कर देना है, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक ड्रॉ करोगे तभी तो ये इसका क्या आएगा, डायमीटर यहाँ तक। अदरवाइज अगर आप यहाँ से बाहर ले लोगे तो ये सर्कल के अंदर आ जाएगा, तो डायमीटर होगा ही नहीं। तो इसलिए हम क्या करेंगे, यहाँ वो से लेकर पी का मेज़र हमें लेना है। तो आप इस तरह से देखो, ओ पे रखोगे यहाँ पे, देन आप क्या करोगे, इसको पी तक इस तरह से मेज़र करोगे, राउंडर को एडजस्ट कर लोगे, पी पे जाना चाहिए, ठीक है। तो इस तरह से आपको एडजस्ट करना है। यहाँ पे मैं वापस से दिखा सकता हूँ, देख सकते हो आप, पी पे रख दिया मैंने, पी से ओ तक, ठीक है। अब आपको इस राउंडर के नीडल को यहाँ पे ओ पे रखना है और पूरा एक सर्कल इस तरह से ड्रॉ कर देना है। पी पे रख के आपको ये आर्क पूरा इस तरह से घुमा देना है ऐसे, ठीक है। ऐसे आपको क्या करना है, ड्रॉ कर देना है। ये हो गया आपका सर्कल, और अच्छे से आप इस तरह से ड्रॉ कर सकते हो, ठीक है। ये हो गया हमारा सर्कल जो बोला गया था हमको 6.1 रेडियस वाला। तो यहाँ पे हमारा हो गया ये सर्कल, बस इतना ही हमें करना था। तो स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन देख लेते हैं इसमें। सबसे पहले आपको क्या करना था, draw a line segment P Q is equal to 6.1 centimetre हमने ड्रॉ किया। Then draw a perpendicular bisector of P Q which meets P Q at O. Then हमने पी क्यू को परपेंडिकुलर, सॉरी, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर यहाँ पे ड्रॉ किया जो कि पी क्यू को ओ पॉइंट पे मीट करा रहा था, ठीक है। R is the mid point of, suppose मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, ये जो ओ है हमारा, ये क्या है, मिड पॉइंट हो गया, यहाँ पे आप ओ लिखोगे तो ये ओ हमारा मिड पॉइंट हो गया पी क्यू का। देन विथ सेंटर ओ, अब हमें सेंटर ओ से क्या करना है, रेडियस लेना है इक्वल टू ओ पी जितना, यहाँ से यहाँ तक को आपको राउंडर ओपन कर लेना है। देन ओ पे रख के आपको क्या करना है, एक आर्क लगा देना है, ठीक है। Which draw a circle passing through the P and Q, और पी एंड क्यू से पास हो रहा है जब इस तरह से ड्रॉ करोगे। Thus the circle with diameter, diameter P Q is equal to 6.1 centimetre is the required circle. तो इस तरह से आप अपना सर्कल इस तरह से आप ड्रॉ कर सकते हो। तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर 5 हो गया। नाउ क्वेश्चन नंबर 6 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 6 यहाँ पे, क्वेश्चन नंबर 6 में बोला गया है draw a circle with centre C. आपको एक सर्कल बनाना है जिसका सेंटर सी होना चाहिए, सेंटर आपको गिवन है सी, पॉइंट लेके बना देना है। रेडियस 3.4 सेंटीमीटर, तो 4.3 सेंटीमीटर का रेडियस आपको गिवन है, तो आप डायरेक्टली स्केल पे ओपन करके वहां पे ड्रॉ कर दोगे। आगे बोला है ड्रॉ एनी कॉर्ड। कॉर्ड क्या होता है मैं भी मैं आपको बताऊंगा, ए बी, उसके ऊपर आपको एक कोई भी कॉर्ड ए बी बना देना है। Then construct the perpendicular bisector of A B, then उस ए बी का आपको परपेंडिकुलर बाइसेक्टर कंस्ट्रक्ट करना है। आप कोई भी लाइन सेगमेंट का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर हमको बनाने आता है। And examine if it is passes through C, और एग्जामिन करना है क्या वो सी मतलब सेंटर से पास हो रहे हैं या नहीं, ये आपको बताना है। तो चलिए देखते हैं सबसे पहले कॉर्ड क्या होते हैं। सपोज ये आपका सर्कल है, जैसा कि मैंने अभी आपको इसके पहले वाले क्वेश्चन में बताया था। तो देखो कॉर्ड मतलब क्या होता है, आप सर्कल के कोई भी दो पॉइंट पे मैच करो बट वो सेंटर से नहीं जाना चाहिए। आप दो पॉइंट को मैच करते हो, अगर वो सेंटर से जाते हैं तो आपका हो जाएगा डायमीटर, और वो सेंटर से नहीं जाए तो वो हो जाएगा आपका कॉर्ड। सपोज यहाँ पे मेरा पी क्यू है तो ये पी क्यू मेरा कॉर्ड हो जाएगा। अब यहाँ से ड्रॉ करूँ तो ये रहा ये पॉइंट, सर्कल से यहाँ पे सेंटर से नहीं जा रहा है तो ये मेरा क्या हो गया, कॉर्ड हो गया। क्लियर यहाँ पे।
यही हमें यहाँ पे करना है। तो देखो सबसे पहले हमें क्या करना है, स्केल लेना है। स्केल पे 3.4 सेंटीमीटर हमें मेज़र कर देना है और यहाँ पे आपको एक पॉइंट ले लेना है पहले तो, क्योंकि हम 3.4 सेंटीमीटर का यहाँ पे इसी पॉइंट से बनाने वाले हैं। इस पॉइंट को मैं नेम दे देता हूँ सी, आपको इस पॉइंट को सी नेम दे देना है। उसके बाद आपको 3.4 सेंटीमीटर का यहाँ पे ओपन कर लेना है। तो देख सकते हो इस तरह से 3.4 पे रख के 0, 0 पे रख के 3.4 करो, दोनों एक ही बात है। तो ये रहा 3.4, देख सकते हो इस तरह से कर सकते हो। तो ये मेरा 0 था, ये मेरा 3.4 हो गया, तो ओपन हो गया यहाँ पे। अब सी पे रख देना है आपको राउंडर इस तरह से और एक पूरा सर्कल ड्रॉ कर देना है। यहाँ पे सी रख पे रख के एक पूरा सर्कल आपको इस तरह से ड्रॉ कर देना है। ठीक है, ये आपका हो गया सर्कल विद सेंटर, जो भी आपको बोला गया था उस सेंटर से। ठीक है, तो इस तरह से आपको ये सर्कल ड्रॉ करना है। नाउ अब यहाँ पे हो गया सेंटर सी से हमने सर्कल ड्रॉ कर दिया। अब इस सर्कल पे क्या करना है आपको, यहाँ पे जो सर्कल है आपने बनाया इस पे आपको कोड बनाना है ए बी, क्योंकि बोला गया क्वेश्चन में। तो हम सपोज कहीं पे भी बना सकते हैं, दो पॉइंट को हमें मैच करना है। तो सपोज मैं यहाँ पे कोड को बना देता हूँ, ये रहा मेरा कोड, यहाँ पे मैं ड्रॉ कर देता हूँ कोई भी दो पॉइंट को सर्कल के। ये मेरा हो गया ए एंड इसको मैं बोल देता हूँ बी। देन आपको बोला है construct the perpendicular bisector of A B. तो ये आपका एक लाइन सेगमेंट की तरह हो गया, जैसे कि हम सभी क्वेश्चन में करते आए हैं। अब इस लाइन सेगमेंट ए बी को हमें क्या करना है, यहाँ पे टू यहाँ पे टू इक्वल पार्ट में डिवाइड कर देना है, सॉरी परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाना है इसके लिए। अब हम क्या करेंगे, ये जो ए बी है इसके हाफ से ज़्यादा का रेडियस ले लेंगे, more than half of A B हमें रेडियस लेना है और ऊपर नीचे कट कर देते कर करते यहाँ पे कट करते जाना है। ठीक है, तो कट कर देंगे दोनों को इस तरह से। तो यहाँ पे हमने मोर देन हाफ रेडियस ले लिया। पहले हमने क्या किया, ऊपर इस तरह से आर्क बना दिया, देन डाउन साइड भी बना देंगे इस तरह से आर्क। ठीक है, इस साइड भी बना दिया। देन आपको क्या करना है, बी पे रखना है इस तरह से। बी पे रख के आपको क्या करना है, एक आर्क लगा देना है और यहाँ पे भी आपको क्या करना है, एक आर्क लगा देना है ऐसे। ये हो गया। अब हमें क्या करना है, इन दोनों को मैच करना है। ठीक है, ये रहा। जब हमने इन दोनों को मैच किया तो देख सकते हो ये जो है कहाँ से गया, सेंटर से जा रहा है। ठीक है, कोड का बाइसेक्टर जो था वो सेंटर से गया, ये रहा, सेंटर पॉइंट पे आके मीट हुआ है। क्लियर, तो यही हमारा है। इसको हमें अब स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन राइट कर देना है। इस तरह से आपको ड्रॉ करना है। तो देखो सबसे पहले हमने एक सर्कल ड्रॉ किया, draw a circle with centre C and a radius 3.4 centimetre, जिसका रेडियस 3.4 सेंटीमीटर था। Draw any chord A B, हमने क्या किया, इस कॉर्ड ए बी को ड्रॉ कर दिया। Draw the perpendicular bisector of A B, then हमने ए बी का परपेंडिकुलर यहाँ पे बाइसेक्टर ड्रॉ किया, which passes through the centre C, जो क्या हो रहा था यहाँ सेंटर सी से पास हो रहा था।
ओके स्टूडेंट, तो यहाँ पे हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स कंप्लीट होता है। अब हम क्वेश्चन नंबर सेवन देख लेते हैं, सेम इसी के रिलेटेड है जो आपने अभी ये क्वेश्चन नंबर सिक्स किया, इसके जैसा ही इसी के रिलेटेड है। तो देख सकते हो आपको यहाँ पे क्या बोला गया क्वेश्चन नंबर सेवन में। क्वेश्चन नंबर सेवन में बोला गया रिपीट क्वेश्चन सिक्स, आपको इस क्वेश्चन सिक्स को रिपीट करना है। If A B happens to be a diameter, अगर ए बी डायमीटर होता है तो that means जो आपने सर्कल ड्रॉ किया सेम वही थ्री पॉइंट फोर सेंटीमीटर का आपको सर्कल ड्रॉ करना है रेडियस लेके। Then आपको सिर्फ ए क्या करना है, जो आपने कोड लिया हुआ है यहाँ पे ए बी आपने कोड लिया हुआ है, तो इस ए बी को आपको यहाँ पे क्या कर देना है डायमीटर, मतलब इस सेंटर से जाना चाहिए लाइन, इस तरह से आपको ड्रॉ करना है। तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे सेम एज इट इज एक सर्कल पहले बनाना पड़ेगा थ्री पॉइंट फोर सेंटीमीटर का रेडियस लेके। तो आपको सेम एक यहाँ पे क्या करोगे, सेंटर पॉइंट ले लो आप, सपोज आपका यहाँ पे सेंटर पॉइंट है, ठीक है, ये सेंटर पॉइंट सी हो गया। Then आपको यहाँ पे थ्री पॉइंट फोर सेंटीमीटर का ओपन कर लेना है, अगर आपने क्लोज कर दिया है तो देख सकते हो यहाँ पे आपको ये थ्री पॉइंट फोर सेंटीमीटर का ओपन करना है आपको, ठीक है। तो यहाँ से मैं क्या करता हूँ, थ्री पॉइंट फोर सेंटीमीटर का रेडियस लेके ओपन कर दिया मैंने ये। ओके, then अब आपको सी पे रख देना है इसको एंड आपको एक पूरा सर्कल बना देना है, इस तरह से ड्रॉ कर देना है। सी, ये देखो सी पॉइंट पे रख दिया, एक सर्कल बना, बना देना है इस तरह से, जैसा कि अभी इसके पहले क्वेश्चन में आपने ड्रॉ किया। तो ये मेरा एक सर्कल हो गया, ठीक है, ये मेरा एक सर्कल हो गया, ठीक है। यहाँ से हमने क्या किया, एक सर्कल ड्रॉ कर दिया। क्लियर, ऐसे आपको ड्रॉ करना है, जिसका रेडियस अब आपको यहाँ पे थ्री पॉइंट फोर सेंटीमीटर दिया गया। अब आपको बोला है कि if A B happens to be a diameter, पहले यहाँ पे आपने कोड बनाया हुआ था, देख सकते हो इस तरह से कोड बनाया था, सेंटर से नहीं जा रहा था। अब हमें क्या करना है, इसको एक डायमीटर बना देना है ए बी को। क्लियर, तो यहाँ पे रख के मैं क्या करता हूँ, एक आर्क लगा देता हूँ, सॉरी यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ कर देता हूँ इस तरह से, ये क्या बन जाएगा आपका, यहाँ पे डायमीटर बन जाएगा ए बी। तो इधर से मैं इधर से ज्वाइन कर देता हूँ, ये मेरा ए बी हो गया। सपोज सी को मैं यहाँ पे ऊपर भी लिख सकता हूँ। क्लियर, ये मेरा ए, ये मेरा क्या हो गया, बी हो गया। अब हमें क्या करना है, इसका परपेंडिकुलर यहाँ पे बाइसेक्टर करना है, रिपीट करना है। सिर्फ वहाँ पे कोड था, यहाँ पे हमें क्या ले लेना है, एज अ डायमीटर ले लेना है। नाउ अब हमको क्या करना है, इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, तो सेम आपको क्या करना है, ए बी का हाफ से ज़्यादा का रेडियस लेना है, या हाफ यहाँ पे है तो हाफ से ज़्यादा का रेडियस हम यहाँ पे ओपन कर लिए। और आपको क्या करना है, आर्क लगा देना है, जैसे आपने आर्क यहाँ पे ड्रॉ किया था, इस तरह से आपको आर्क ड्रॉ करते जाना है। तो सपोज एक आर्क मैंने क्या किया, ए पे रख के ऊपर साइड लगा दिया एंड सेम बी पे भी रख के मैं एक आर्क इधर लगा देता हूँ डाउन साइड, ठीक है, इस तरह से।
अब हम मुझे यहाँ पे बी पे सेम करना है। एक आर्क मैंने क्या किया, इस साइड ऊपर साइड लगा दिया, सेम दूसरा आर्क मैंने क्या किया, डाउन साइड में इस तरह से ड्रॉ कर दिया। तो ये दोनों पॉइंट मिल गए आपको। सपोज जो भी पॉइंट मिला है इसको मैं सपोज यहाँ पे बोल देता हूँ सी एंड डी। अब इसको अगर हम स्केल से ज्वाइन कर दें तो सी डी को आप इस तरह से ज्वाइन कर सकते हो। ये रहा मेरा सी, रहा डी, दोनों को आपको ज्वाइन कर देना है। तो ये कहाँ से जाएगा ये भी आपको बताना है, ठीक है। तो ये रहा, तो ये भी देख सकते हो आपका सेंटर से जा रहा है। चाहे आप कॉर्ड बनाओ चाहे आप डायमीटर बनाओ और उसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर करोगे तो वो सी से जाएगा। नाउ अब हम यहाँ पे देख लेते हैं और क्या होगा। तो सबसे पहले देखो व्हाट हैपन्स, और जो आप ये पॉइंट मिला आपको ये क्या हो गया, यहाँ पे ए बी का मिड पॉइंट है, जो ये सेंटर है वही ए बी का क्या हो जाएगा मिड पॉइंट, दैट मीन्स यहाँ पे आ जाएगा सेंटर ही। स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन में कैसे राइट करोगे यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सेवन का, draw a circle with centre C and radius 3.4 centimetre. आपको एक सर्कल बनाना है जिसका सेंटर सी होना चाहिए, ये रहा सी, एंड जिसका रेडियस 3.4 सेंटीमीटर होना चाहिए। हमने यहाँ पे यहाँ का ओपन करके 3.4 सेंटीमीटर का रेडियस लेके बनाया था। Draw a diameter A B of the circle, हमने ए बी क्या किया, इसका डायमीटर बना दिया। डायमीटर मतलब दो पॉइंट को मैच करोगे बट कहाँ से, सेंटर से जाना चाहिए। अगेन आगे क्वेश्चन नंबर यहाँ पे हम थर्ड पॉइंट लिखेंगे, draw a perpendicular bisector of A B. तो हमने क्या किया, ए बी का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ कर दिया, which passes through the centre C, जो क्या कर रहा था सेंटर सी से पास हो रहा था इस तरह से। नाउ ऑन मेजरिंग, जब हमने इन दोनों को मेजर किया, सपोज आप ओ से यहाँ पे सी से ए को मेजर करो एंड सी से बी को मेजर करो, तो देखोगे ये दोनों क्या है। मान लो ये जो सी पॉइंट था वो आपका क्या आ रहा था, मिड पॉइंट। जैसे कि ये टोटल थ्री पॉइंट यहाँ पे जो भी आपका है ये आपका थ्री यहाँ पे थ्री पॉइंट एट आ रहा है, ठीक है। अब थ्री पॉइंट एट का हाफ ये आपका थ्री पॉइंट फोर आ रहा है, मतलब ये क्या हो गया, इसका मिड पॉइंट हो गया, हाफ आया तो। Okay, so now on measuring we find that the C is the mid point of A B. ये मिड पॉइंट ही होने वाला है क्योंकि ये सेंटर से कट हो रहा है किसको, डायमीटर को। ओके, तो यहाँ पे हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन कंप्लीट होता है। नाउ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में क्वेश्चन नंबर एट नाइन के साथ।